हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल CLUSTERCAREER में। मेरा नाम है आशीष और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक टॉपिक जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है स्टूडेंट्स के बीच में, जो कि DU का फाइनली एक पार्ट है, delhi university के किसी ना किसी कॉलेज में वो पढ़ रहे हैं। सो, आप सभी ने अपने एग्ज़ाम के बारे में चिंता करना स्टार्ट कर दिया होगा, क्योंकि अब कुछ ही दिनों बाद, जैसे कि दो तीन महीने बाद ही आपके फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम होंगे। तो भले ही वो चाहे ऑफलाइन हो ऑनलाइन हो, वो बात की बात है, लेकिन अभी आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत है। सो, वो काफ़ी सारे स्टूडेंट इस चीज़ में फंसे हुए हैं कि इन केस अभी हमारी अगर अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पाई या फिर आगे जाके किसी सेमेस्टर में हमारा बैक लग जाती है, तो उस बैक का क्या इम्पैक्ट होगा हमारे करियर पे, हमारी डिग्री पे, और अगर बैक लग गई है तो उसका सॉल्यूशन क्या है। इन सारी चीज़ों के ऊपर इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। बट उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो फटाफट से जानते हैं गाइज कि जब बैक लग जाती है तो क्या करना होता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको गाइज छोटा सा एक टिप दूंगा कि देखो, बैक लगना एक बहुत बड़ी बात नहीं है। जनरली स्टूडेंट्स की बैक लग जाती है किसी भी इशू की वजह से, शायद वो फीवर में हो या फीवर हो जाता है या फिर कोई घर में इशू हो जाता है तो पढ़ाई नहीं कर पाते, या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से बैक लग जाती है स्टूडेंट्स की। बट मैं आपको यहाँ पे एक जनरल टिप देना चाहूँगा कि वो यही कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा कि आपकी बैक ना लगे, ठीक है। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जब आप एक आगे जाके कुछ बनना चाहते हो, किसी, किसी कंपनी में देखने चाहते हो, तो एक कहीं ना कहीं वो आता है कि आपकी किसी बैक, किसी एग्ज़ाम में, आपके किसी सब्जेक्ट में बैकलॉग ना हो, तो ये कहीं ना कहीं देखा जाता है। और मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि कोशिश करना कि बैकलॉग ना लगे, ठीक है। इन केस लग जाती है तो कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं है, बैकलॉग लग जाती है सो आप मान लो आप फर्स्ट सेम में हो, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहूंगा और मैं भगवान से प्रे करूंगा कि आप सभी का एग्जाम निकले अच्छे से। सो आप फर्स्ट सेम में हो और आपका किसी सब्जेक्ट में बैक लग जाती है तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। वो एग्ज़ाम, वो सब्जेक्ट आप क्लियर करोगे थर्ड सेम में जाके, क्योंकि जब next year next academic session में कोई बच्चे जो आएंगे ट्वेल्थ के वो एडमिशन लेंगे तो उनका जो फर्स्ट सेम होगा तब आप थर्ड सेम में होंगे, तब जाके आप अपना बैक क्लियर करोगे। सो गाइज, एक तो ये चीज़ है कि आप बैक क्लियर कैसे करोगे, आपको दोबारा से पढ़ना होगा, दोबारा से आपको एग्जामिनेशन फीस देनी होगी और साथ ही आपको उसके लिए असाइनमेंट नहीं बनाने होंगे। असाइनमेंट के मार्क्स तो आपके ऑलरेडी होंगे, बट असाइनमेंट के बाद की जो चीज़ें हैं जैसे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना और एग्जाम देना, वो ज़रूरी है। उनको करके आप अपना जो बैक है उसको क्लियर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ होती है कि इफेक्ट क्या पड़ता है बैकलॉग का। गाइज, इफेक्ट नहीं पड़ता, एक स्टार मार्क आ जाता है कि आपने ये दो बार में क्लियर किया, मतलब दो बार आपने इसका एग्जाम दिया है, वहां पे एक स्टार मार्क लग जाता है आपके सब्जेक्ट के ऊपर। सो, इससे ये पता चलता है साफ कि आपकी बैक आई थी, बस ये इफेक्ट पड़ता है आपकी डिग्री पे।
बाकी इससे आपकी नॉलेज पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, बस वो डिग्री में मेंशन हो जाता है कि हाँ स्टार मार्क लगा है, आपने इसको दो बार में क्लियर किया है, ठीक है। बाकी ऐसा नहीं है कि कुछ स्टूडेंट इंप्रूवमेंट के लिए भी देते हैं तो वो वो भी जस्ट शो होता है। तो इतनी बड़ी बात नहीं है गाइस। जो भी आप सभी अगर टेंशन में हैं कि बैक लग जाएगी तो क्या करेंगे, बैक लगना कोई बहुत बड़ी इशू नहीं है, बट कोशिश करना कि आपकी बैक ना लगे तो अच्छा रहता है, खुद को भी अच्छा फील होता है, मोटिवेशन मिलता है कि हमने हाँ किसी भी सब्जेक्ट में बैकलॉग नहीं थी और हमने अपने तीनों साल में अच्छे से प्रिपेयर करके एग्जाम को क्रैक किया और अपनी ग्रेजुएशन को कंप्लीट किया। तो ये कॉमन डाउट था जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स परेशान थे। I hope आप सभी का ये डाउट क्लियर हुआ होगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक थम्स अप ज़रूर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, God bless you all.